साथियों नमस्कार। दोस्तों, मैंने आपको सुबह बताया था कि आपको कोई भी समस्या हो तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर भेज देना, और जिस भाई बहनों ने भेजे हैं मैं उनको यहाँ पर बता रहा हूँ कि आपको क्या क्या समस्या है और आपको बेरोजगार भत्ता कैसे मिलेगा। यहाँ पर पहला है आशा कुमारी का। देखो, आपके पास एक बैक का मैसेज आया हुआ है कि आपका जो फॉर्म है उस पर आपने आई व के पर ठीक प्रकार से न तो मोहर लगवाई हुई है न साइन किया हुआ है, जिसके कारण आपके पास बैक का मैसेज भेज दिया गया है। और आप ऐसे करें, आपने का जो आय घोषणा पत्र है उसको आप ठीक प्रकार से भरें। फॉर्म आई व के पर आप जो भी मोहर लगवाते हो वो स्पष्ट रूप से दिखाई देनी चाहिए और उसके ऊपर जो साइन करवाते हो यानी सिग्नेचर, वो भी स्पष्ट रूप से दिखाई देनी चाहिए, तभी आपका फॉर्म वेरीफाई होगा, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद नंबर आता है मनोहर सैनी का। भाई आपका फॉर्म वेरीफाई है, आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही जुलाई में फॉर्म अप्रूव होंगे आपका फॉर्म अप्रूव कर दिया जाएगा और भत्ता आपका आना शुरू हो जाएगा। इसके बाद नंबर आता है जीवेंद्र का। भाई देखो, आपका फॉर्म भी यहाँ पर क्या है, वेरीफाई है फिलहाल, ठीक है। और जैसे ही अप्रूव होगा आपका नंबर एक सौ एक परसेंट आ जाएगा। उसके बाद नंबर आता है भाई, इसका नाम तो मैं नहीं स्क्रीनशॉट से ले पाया। भाई आपके नंबर ये है चालीस ग्यारह, ठीक है। आपका फॉर्म क्या है, अप्रूव हो चुका है। यदि आपका बिल सबमिट नहीं हुआ है तो दोस्त ऐसा है, आपको रोजगार कार्यालय जाना पड़ेगा, आपका पेंडिंग में है और आपकी समस्या का समाधान एक सौ एक परसेंट हो जाएगा। और साथियों, जो बाकी जो रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड किए गए थे उन सभी का स्टॉप आया हुआ है। देखो, स्टॉप ऐसे है कि आपने रिन्यूअल नहीं करवाया है, ठीक है ना, क्योंकि आपने समय रहते रिन्यू नहीं करवाया इसलिए आपके फॉर्म को स्टॉप कर दिया गया था। कि वह आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है साथी, ठीक है ना। आपको वो एक साल का भत्ता नहीं मिल पाएगा, इसके लिए मैं, ठीक है, कुछ नहीं कर सकता, मैं सिर्फ आपको बता सकता हूँ दोस्तों, ठीक है। और जिन भाइयों को कोई भी समस्या हो तो वो भी अपने रजिस्ट्रेशन नंबर भेज सकते हैं। और चैनल को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें यदि आपने नहीं किया है तो। वह नोटिफिकेशन को साथियों ज़रूर दबाना, जिससे बेरोजगार भत्ते की संपूर्ण जानकारी आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।